बारिश शुरू होते ही नदी नाले उफान पर आ जाते हैं जिससे ग्रामिनों की परिशानी बढ़ जाती है करीब दस हजार से जादा अबादी और दर्जन भर गावों के बाशिंदे दश्कों से नदी पर पुल की मांग कर रहे हैं उदासीन सरकारे ग्रामिनों की इसमां को गंभीरता से नहीं ले रही आज एक बार फिर ग्रामिन नदी की जद में हैं मानव श्रिंखला बना कर ग्रामिन पूल पार करने को मजबूर है जान जोकिम में डाल कर नदी पार करते ग्रामिन रोजाना मोट से दो चार हो रही है यह मामला 36 गड के बीजापूर के चिंता वागू नदी के कोंगू पली तारल गुडा सडक के रप्टे का है करीब 60 मिटर लंबी चिंता वागू नदी बारिश के दिनों में उफान पर होती है ऐसे में गाउं का संपर्क बाकी मुख्याले से कट जाता है रोज मर्ना की जिंदगी पर भी प्रतिकूल प्रभाव पढ़ता है शेतर वासी दशकों से यहाँ पुल की मांग कर रहे हैं जिस पर सरकारी नुमाईदे उदासी है जिसका खामियाजा शेतर में मुझूद दरजन भर के 10,000 से ज़ादा ग्राव वासियों को भुगतना पढ़ रहा है बीजापूर विधायक विक्रम मंजावी का कहना है कि ग्रामिन लंबे समय से इस रप्चे पर पुल बनाने की मांग कर रहे हैं बारिश के दिनों में चिंता वागू नदी में पानी बढ़ने से लोगों को परेशानी होती है ग्रामिनों की परेशानी और जरूरत को देखते हुए बहु जल्द कोंगू पल्ली तारला गुड़ा रप्चे पर पुलिया सविक्रित का कारिये प्रारम करवाया जाएगा बता दे कि यदि कोंगू पल्ली तारल गुड़ा सड़क के रप्चे पर पुल बनती है तो कोमट पली, मिनका पली, भटी गुड़ा, लोडेड, कोता पली, सनकनाप, मेटू पली, गुबल गुड़ा, उसका लेड गाउं के ग्रामिनों को सिधा लाब मिलेगा 36 गर से स्टेट एड प्रनेगरवाल की रिपोर्ट 37 गर से साथ लाब मिलेगरवाल की रिपोर्ट झाल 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 झाल